आप सबी का सौगत है गेमिक समाचार में E3 स्पेशल तो आज हम बात करेंगे स्टार वार्स बैटल फ्रंट की जो की सौनी कॉन्फरेंस E3 2015 में इसमें Star Wars Battlefront का मल्टि प्लेयर गेंप्ले फुटेज तिखाया गया है पांच मिनिट की जिसमें आप देख सकते हैं वाह का रसल बैटल ओन होथ और इसे डायरेक्ली PS4 पे कैप्चर करागया है मल्टि प्लेयर गेंप्ले फुटेज इस होथ मैप में दोने तरफ की साइड से इ अगर आप रेबल हैं, स्टार्म टूपर्स हैं या एटी एटी या एटी आई फाइटर के बीच में दिखाया गया है इस मैप में आप देख सकते हैं कि स्टार्टूपर्स और रेबल्स दोनों अबजेक्टिव लिए खेल रहे हैं जिसमें आखरी में डार्थ वेडर आता है और उसके बाद उसकी लडाई होती है लुक स्काइवाकर से जिसे आप इस नाई ट्रेलर में देखेंगे जो की बहुत ही उम्दा है स्टार वार्स फैंस के लिए जो चाहते हैं कि उनका एक जो स्टार वार्स युनिवर्स उसमें हर तरह की चीज़ कर सके हर वेकल्स हर क्यारक्टर को वो प्लेएबल बना सके इसलिए बहुत ही खुबसुरत काम करा है डाइस में इसमें जो गारक्टर क्स्तिमाजेशन हर वो हुट अच्हा करा गया है रख अलग प्रकार के डिक्राइबस इसे आप उचे कर सकते हैं और उनके साथ अलग अग दीम से खेल सकते हैं और以समें रभल और स्टार्टवपरश डों साइड्स गी गन वेपन से वो इंटर्शेज जो आपको इस मैप में मिलेंगे में अलग अलग जगों पे जिसमें आप जिसा कि आप स्ट्रेलर में देख सकते हैं स्टार वर्स पैटल फ्रेंट की डिलीज डेट 20 नौंबर 2015 है यह जादा दूर नहीं है इसमें डाइस और क्या नहीं नहीं फीचर डालता है जब तक यह रिलीज होता है और हम इसके आगे भी कुछ नहीं नहीं मुल्टि प्लेयर फुटेज और सिंगल प्लेयर ट्रेलर देख पाएंगे और मैं आप सबसे माफी चाहूँगा कि मैं अपने चैनल पर नहीं दिखा सकता कुछ कॉपी राइट नहीं के कारण पर इसकी लिंक मैंने अपने डिस्रिप्शन में नीचे डाल दी है तो आप देख सकते हैं इसको और E3 स्पेशल हिंदी गेमिंग समाचार देखने के धन् का लूँगा तो अगर आपको यह समा हिंदी गेमिंग समाचार पसंद आया है तो नीचे लाइक बटन दबाईए अगर आप कुछ कहना चाहते हैं तो कॉमेंट सेक्षन में जाके कॉमेंट दीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए हिंदी गेमिंग समाचार टेकने के लिए धन्यवाद